नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्सप्रेस में और मैं आपके साथ विदिशा शांडेल्या 36 गड के डोंगर गड में किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया इस दोरान कृशी कानून का विरोध जाहिर किया गया आपको बता दे कि प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी एवं राजनान गाउंजिला ग्रामीन कॉंग्रेस कमेटी के निर्देश पर ग्राम धारा में कृशी कानून के विरोधेवं दिल्ली में हो रहे किसान आंदोलन के समर्थन में संयुक्त रूप से किसान सम्मेलन का आयोजन किया गया वही सभी जनप्रतिनिधियों ने किसान सम्मेलन में केंद्र की मोधी सरकार के तीन किसान विरोधी बिल को लेकर अपने उद्भोधन के माध्यम से जम कर रोश्च जाहिर किया ये भी देखने में आया कि शासन सत्ता में होने के बाद भी इस सम्मेलन में किसानों की उपस्तिती कम देखी गई जिस ग्राम पंचायत में सम्मेलन रखा गया उसी ग्राम पंचायत के लोगों की उपस्तिती कम देखी गई बताते चले कि क्रिशी कानून के विरोध में किसान पिशले लंबे समय से आदोलन्रत है किसानों और सरकार की कई बार मीटिंग हो चुकी है लेकिन कोई बात नहीं बन रही वही किसानों का कहना है कि जब तक क्रिशी कानून को रद नहीं किया जाता वे संघर्ष करते रहेंगे किसानों का कहना है कि क्रिशी कानून किसान विरोधी है इस से किसानों की स्थिती और बत्तर हो जाएगी किसानों का ये भी कहना है कि सरकार इन कानूनों को उन पर जबर्दस्ती थोप रही है बता दे कि दिल्ली में किसान पिछले कई दिनों से धरने पर बैठे हुए है बताते चले कि 36 गड़ के डोंगर गड़ में किसान सम्मेलन कायोजन किया गया एजोरान कृशी कानून का जम कर विरोध किया गया इस किसान आंदोलन के प्रमुक रूप से डोंगर गड़ विधान सबाशेत्र की विधायक भूमनेश्वर बगेल, पूर्व उर्जा मंत्री धनेश पाटल, कमलेश वर्मा, क्रांती बंजारे, ब्लोक कॉंगरेस अध्यक्ष वसंजीव गोमास्ता उपस्त्ते किसान सम्मेलन पूरे प्रदेश में चल रहा है और जो केंद्र की मुदी सरकार ने जो तीन विधायक काला कानून जो किसानों के लिए लाए है, उसके विरोध में हम लोग गाउं गाउं जाकर, कसबा कसबा जाकर, हर ब्लोकों में जाकर, हर जीला में और पूर प्रदेश में हम लोग का अंधोलन अभी चालू होगा और चल भी रहा है और किसान साथियों के हक में कॉंग्रेस पार्टी हमेशा लड़ते रही है और लड़ते रहेगी कर दो आप दो आप दो आप लुटेडिन पार्टी राज गराना और जोती गारना ऑज बांट इंटर्प्राइब